Capital smart city के अपडेटेड मैप सीरीज़ के साथ आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सेक्टर डी को। सेक्टर डी में किस तरह के प्लॉट हैं, किन कटिंग्स के प्लॉट हैं, इसके अलावा सेक्टर डी में ओवरऑल जो ब्राउनिंग या लैंड के डेवलपमेंट का स्टेटस है वो कहाँ स्टैंड करता है, ओवरऑल तमाम चीज़ें आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम सेक्टर डी की चार साइड्स को देखते हैं, इसके अलावा इंटरचेंज के डिस्टेंस को एंड ओवरऑल सेक्टर डी में किस स्ट्रीट्स पे कितने प्लॉट डेवलप हो गए हैं, ब्राउन हो चुके हैं, वो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले जी नॉर्थ साइड पे सेक्टर डी के बनता है आपका सेक्टर एफ। अगर हम बात करें इसकी ईस्ट साइड पे तो ईस्ट साइड पे इसके 400 फीट रोड, 400 फीट रोड के साथ आपको बनता है सेक्टर जी। अगर हम बात करें इसकी वेस्ट साइड पे तो वेस्ट साइड पे student hostel plus national university of technology और इसके साथ डिवाइडर रोड जो बीच में है वो 180 फीट है। अगर हम बात करें इसकी साउथ साइड पे तो साउथ साइड पे सेक्टर बी बनता है, जहाँ पे सिर्फ वन कनाल के प्लॉट, दो, दो कनाल के प्लॉट जो हैं वो अवेलेबल हैं। अब सेक्टर डी की इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसकी एक्सेस पॉइंट लोकेशन का डिस्टेंस कितना बनता है from main M two interchange, वो मेजर कर लेते हैं। ये आपकी main M two measure M two interchange है। अगर यहाँ से आप आर वन रोड के थ्रू एक्सेस लेते हैं सेक्टर डी के स्टार्टिंग पॉइंट तक तो डिस्टेंस बनता है 2.29 किलोमीटर का, ये किलोमीटर्स में है। एवरेज अगर टाइम की बात करें तो आपको यहाँ पे ईजिली यहाँ पे एक से डेढ़ मिनट में आप एक्सेस लेके आ सकते हैं सेक्टर डी में। अगर हम इसी डिस्टेंस को कंपेयर करना शुरू करें from the main M two four hundred feet road, तो फोर हंड्रेड फीट रोड के थ्रू अगर आप आते हैं सेक्टर डी में तो आपको जो एक्सेस पॉइंट है बनता है आपका तकरीबन 3.27 किलोमीटर, लेकिन टाइम वही एक से दो मिनट का टाइम, क्योंकि ये रोड जो है काफ़ी ज़्यादा वाइड रोड है। ये तो होगी इसकी डिस्टेंस की बात। ये लेआउट प्लान में आप देख लें, ये इसका लेआउट प्लान है। इसमें ये वाला कुछ पार्ट डॉक्टर इनक्लेव का जो अभी तक डेवलप नहीं हुआ और कुछ पार्ट यहाँ पे सेंटर में है जो अभी तक जिसकी डेवलपमेंट नहीं हुई। लेकिन ओवरऑल इस पार्ट की बात करें तो इसकी एक्सेस जो है वो उसका डिस्टेंस बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है, लोकेशन पॉइंट से बहुत बेहतर है। ये तो कि चार साइड्स की बात, पहले आज की बात करें इंटरचेंज के डिस्टेंस की बात। अब बात करते हैं जी एक्चुअली स्ट्रीट वाइज प्लॉट की बात है, कौन सी स्ट्रीट्स डेवलप हैं और कौन सी स्ट्रीट जो हैं वो नॉन डेवलप्ड हैं। ये गूगल अर्थ पे अपडेटेड मैप है फेब 2023 का। सबसे पहले जी चलते चलते हैं हम लेन टू पे, लेन थ्री पे और इस तरफ आते हैं स्ट्रीट वन और स्ट्रीट टू पे। ये सात मरला का पोर्शन है जिसमें ये दो स्ट्रीट्स रिजर्व्ड हैं विलास के लिए या लेटेस्ट स्टेज में सेल करने के लिए। ये वाली जो स्ट्रीट, बाकी जितनी स्ट्रीट्स हैं वो तमाम के तमाम स्ट्रीट जो हैं वो ओपन हैं फॉर मेंबर्स, यहाँ पे प्लॉट एलोकेट हो चुके हैं। तो इन स्ट्रीट्स की बात करें तो तमाम की तमाम स्ट्रीट जो हैं वो इंतहाई शानदार लोकेशन की हामिल हैं। वजह उसकी ये है, बल्कि मैं आपको इसकी एग्जैक्ट एलिवेशन एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। सेक्टर डी की एलिवेशन बहुत अच्छी है पीछे जाकर, लेकिन यहाँ पे भी सेक्टर बी के कंपैरिजन में या सेक्टर ए के कंपैरिजन में इसकी एलिवेशन अच्छी बनती है। ये देख लें, थोड़ा स्लोप है यहाँ पे, लेकिन वैसे अगर नीचे की बात करें तो नीचे भी यहाँ पे पहाड़ियाँ ही हैं, इन पहाड़ियों ने भी कट होना है ये इस एरिया में, तो आपको यहाँ से एक अच्छी एलिवेशन नज़र आ जाएगी। ये इस तरफ सेक्टर बी को कंपेयर कर लें और इस तरफ आगे जाके सेक्टर ए आता है।
उसे कंपैरिजन में देख लें तो आपको इस एरिया की जो एलिवेशन है वो अच्छी तरह से अंडरस्टैंड हो जाएगी। और सात मरला के बिल्कुल प्लॉट के साथ जो लोकेटेड एरिया वो बनता है आपका ग्रीनरी के लिए रिजर्व, और ग्रीनरी के लिए यहाँ पे सोसाइटी ने यहाँ पे पार्क भी बनाया हुआ है, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन पार्क भी हो रही है। तो नीचे मैं आपको पहले स्ट्रीट की दोबारा लेआउट प्लान दिखाता हूँ। सात मरला के स्ट्रीट में जितने शुरू के प्लॉट्स हैं तमाम का तमाम एरिया जो है कटिंग वाला एरिया, और इसमें लेफ्ट साइड पर यहाँ पार्क के लिए ब्राउनिंग, जितनी ब्राउनिंग का काम है वो हो चुका है। सेक्टर डी रिपीट करता हूँ, लेन वन टू थ्री, और अगर स्ट्रीट्स की बात करें तो main road, street one and street two और स्ट्रीट थ्री की बात कर लें, सात मरला के प्लॉट जो यहाँ पे लोकेटेड हैं वो एरिया ऐसे बनता है। अब बात करते हैं जी आगे, जिसमें जो इसमें दो तरह के प्लॉट हैं, सात मरला और पाँच मरला। हम रेजिडेंशियल प्लॉट्स की बात करेंगे। सात मरला तीस बाय तिरपन, थर्टी बाय फिफ्टी थ्री एंड पाँच मरला की बात करें तो twenty five into forty five, पच्चीस बाय पैंतालीस का प्लॉट। स्क्वायर यार्ड में बात करें तो एक सौ पच्चीस गज़ और एक सौ पचहत्तर गज़ का प्लॉट है। मरलों में बात करें तो पाँच मरला सात मरला आपको क्लियरली नज़र भी आ रहा है। अब चलते हैं जी स्ट्रीट फोर फाइव सिक्स पे, यानी थ्री फोर फाइव पे। इन स्ट्रीट्स की अगर बात करें तो इनके नीचे पहले देखते हैं हम लैंड का स्टेटस क्या है। तो इसमें आपको स्ट्रीट फोर की लैंड जो है वो ब्राउन हुई नज़र आती है, स्ट्रीट फाइव की लैंड ब्राउन हुई नज़र आती है, स्ट्रीट सिक्स ऑनवर्ड जो है आपको ब्राउनिंग नज़र नहीं आती, यानी इस पार्ट पे अभी तक ब्राउनिंग नहीं हुई। तो जिन मेंबर्स के पहली पांच स्ट्रीट्स में और पहली एक दो तीन लेन्स में प्लॉट हैं उनको मेंबर्स को होपफुली सितंबर में पोजीशन ऑफर हो जाएगा। उससे आगे जो मेंबर्स हैं उस बारे में जब ज़ाहिर सी बात सोसाइटी डेवलप करेगी या साइट की जो गूगल अर्थ की इमेजेस अपडेट होंगी हम बाद में डिस्कस कर लेंगे कि वहाँ पे स्टेटस क्या बनता है। अब इससे आगे स्ट्रीट नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन इस तरफ जाते हैं। काफ़ी बड़ा ब्लॉक है। ओके, स्ट्रीट नाइन की बात करें पूरा नॉन डेवलप्ड है। कुछ पार्ट जो शुरू के प्लॉट्स हैं, plot number one to plot number nine, वो प्लॉट जो डेवलप्ड है, बाकी जो प्लॉट्स हैं उन पर अभी तक डेवलपमेंट नहीं हुई या ब्राउनिंग का काम भी नहीं हुआ। अगर स्ट्रीट इलेवन की बात करें तो plot one to plot number कह लें कि ये प्लॉट नंबर ट्वेंटी एट है, twenty five, plot number one to plot number twenty five. ये प्लॉट वैसे ये वाले जो स्ट्रीट्स हैं जो मार्क्ड हैं कलर वाइज, ये स्ट्रीट वैसे विलास के लिए रिजर्व है। तो इस हवाले से आपको जब सोसाइटी इस पर डेवलपमेंट करेगी तो मैं आपको लेटेस्ट स्टेज पे अपडेट कर दूंगा। इस साइड पे पाँच मरला की स्ट्रीट विला के लिए रिजर्व है जो चार सौ फीट की बिल्कुल बैक साइड पे है, उस स्ट्रीट की अभी तक ब्राउनिंग नहीं हुई, तो सारा का सारा पार्ट आपको नीचे ग्रीन नज़र आता है। ये अंडरस्टैंडिंग के लिए मेंबर्स की, जब इसमें अपडेट होगा चीज़ें तो मैं इंशाल्लाह आपको बाद में अपडेट कर दूंगा। स्ट्रीट ट्वेल्व पे चलते हैं। Street twelve, thirteen and link road fifty feet वाले पे। इन स्ट्रीट का भी यही स्टेटस है कि अभी सारी की सारी स्ट्रीट जो हैं वो नॉन डेवलप्ड हैं, उनमें डेवलपमेंट नहीं हुई। उससे आगे स्ट्रीट्स पे चलते हैं तो इस पार्ट में कुछ ब्राउनिंग है या नीचे लैंड ही ऐसी है, वो हम बाद में मैं साइड की वीडियो से बीच में ऐड करूँगा तो इंशाल्लाह मैं कंपेयर कर लूँगा। लेकिन इस साइड पे अगर देखें street fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen and twenty, twenty one, twenty two, इस तरफ देखें एंड ट्वेंटी थ्री स्ट्रीट। इन स्ट्रीट पे जो रिजर्व है ये विलास के लिए या मेंबर्स को भी हमें ओवरसीज सेंट्रल की बैलेटिंग में प्लॉट एलोकेट हो जाएंगे। तो नीचे आपको लैंड जो सारी ब्राउन नजर आती है और राइट साइड पे अब जो यहाँ पे चेंज आपको फील होता है वो सेक्टर डी और ई का डिवाइडर है, यानी ये वाला जो पार्ट है यहाँ पे जो ये रोड बनना है प्लस ये जो जितनी डेवलपमेंट है इस तरफ अभी साइड पे काफ़ी काम हो रहा है। मैं आपको मैं आपको लाइट करके दिखाता हूँ।
ये नीचे आपको नज़र आ रहा है इस जगह पे जो डेवलपमेंट हो रही है, इस जगह पे ये लीनियर पार्क एरिया है, ये साइड पे फिफ्टी फीट रोड होगा, तो ओवरऑल इस साइड पे काम हो रहा है। बाकी स्ट्रीट जो है इस तरफ वो सारी की सारी यहाँ से लेके इस पार्ट तक, इस पार्ट तक सारा का सारा एरिया जो है अभी इसकी ब्राउनिंग होना बाकी है। ये मैं ज़रा मैप को लाइट कर दूँ, यहाँ से आप देख लें शुरू की स्ट्रीट जो है ये यहाँ से लेके, मैं अगर मैप पे एक छोटा सा बॉक्स ड्रॉ कर सकूँ ताकि मेंबर्स को पॉलीगॉन ड्रॉ कर दूँ ताकि मेंबर्स को आइडिया मिल सके कि कौन से प्लॉट एरिया ऐसा है जो ब्राउन हो चुका है और कौन सा एरिया ऐसा है जिसकी ब्राउनिंग अभी तक रहती है। तो ये वाला आपको बॉक्स नज़र आ रहा है, ये ट्रायंगल जो मैंने बनाया है इसके ऊपर, इस एरिया में जो है सारी आपको ब्राउनिंग क्लियरली नज़र आती है, क्लियरली विजिबल है कि यहाँ पे ब्राउनिंग हो चुकी है। और जिस एरिया में ब्राउनिंग नहीं हुई मैं आपको वो भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। अच्छा, ये मैप को दोबारा मैं क्लियर करता हूँ। अब सेक्टर डी में जिस एरिया पे अभी तक ब्राउनिंग वाला काम नहीं हुआ वो बनता है आपका ये वाला एरिया, ये वाला एरिया। अब इस पार्ट पे जो ये जो बॉक्स आपको नज़र आ रहा है, इधर अभी तक जो काम है वो पार्शली काम इस जगह पे कुछ हुआ है। मैं आपको ये लीनियर पार्क के साथ है, ये कुछ विलास के लिए प्लॉट है, पाँच लाख के रिजर्व है। इस साइड ब्राउनिंग हुई है, बाकी तमाम का तमाम एरिया जो है उस पर अभी तक ब्राउनिंग का काम भी नहीं हुआ। ये था सेक्टर डी का अपडेटेड गूगल अर्थ पे फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की अपडेटेड इमेजेस। इस लिहाज से आप अपनी बाकी जो प्लॉट्स हैं एलिवेशन उनका आइडिया लगा सकते हैं कि इस वक्त वहाँ पे साइड पे डेवलपमेंट का स्टेटस इन प्लॉट्स का क्या बनता है। So viewers this was it from today. अगर आपको कैपिटल स्मार्ट या Lahore Smart City में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए हो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solution dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।